फसलों में बीमारियों का प्रकोप भी होता है और ख़ास तौर से बीमारियों का प्रकोप बुआई के तुरंत बाद ही चालू हो जाता है। यानी जैसे ही अपने फसल बोई उस समय से ही बीमारियों का प्रकोप चालू हो जाता है। तो उसके लिए हमको बीज उपचार करने की आवश्यकता है। तो बीज उपचार से क्या होता है कि जो जड़ गलन वाली जो बीमारियां हैं, जो या तो मिट्टी में जो जीवाणु होते हैं उनके द्वारा होती है या बीज में जो जीवाणु होते हैं उनके द्वारा ये बीमारियां फैलती हैं, जिनको कहते हैं भूमि जनित और बीज जनित बीमारियां। तो उन दोनों की रोकथाम के लिए अब वैज्ञानिकों ने ऐसे जैसे मित्र कीट है ट्राइकोग्रामा, उसी प्रकार का एक मित्र फफूंद है ट्राइकोडर्मा, उसको भी तैयार किया है वैज्ञानिकों ने। और ट्राइकोडर्मा का उपयोग करके, यानी बीजोपचार के समय ट्राइकोडर्मा उपयोग करके और अनेक फसलें, जैसे खरीफ की फसलें हों, रबी की फसलें हों, जायद फसलें हों, सब्जियां हों, सभी फसलों में इसका उपयोग करके और बीज उपचार के समय या अपन रोपाई के समय, जैसे सब्जी वाली फसलें हैं या फलदार वृक्ष हैं तो उनमें भी तना गलन या जड़ गलन की समस्या रहती है, उनके बचाव के लिए भी पौधरोपण के समय हम पौध उपचार भी कर सकते हैं, जड़ों का उपचार कर सकते हैं। और इस प्रकार से ट्राइकोडर्मा का उपयोग करके बीज जनित, भूमि जनित जो भी बीमारियां हैं, जड़ गलन वाली, तना गलन वाली, उन सब की रोकथाम बड़े ही आसानी से और बिना किसी रासायनिक दवा के और ट्राइकोडर्मा के उपयोग से की जा सकती है।